हलो गाइस मेरा नाम नेहा है और आज आज मैं आपको एक ब्यूटी फोम रेमिटी के बारे में बताना चाहती हैं जैसे कि आज कल आप देख रहे हैं कि हम वर्किंग वोमेंस हैं और जिनें बिल्कुल भी समय नहीं रहता है अपने आपको खयाल लखने का मारकर में बहुत सारे ऐसे प्रोडेक्स हैं जो इंस्टेंट हमें गलो देते हैं बट तो कुछी टाम तक वो चीज़े रहती हैं पट हमारे पुराने समय में जो हमारी दादी ना नीग करती हैं जो घरलून उसके लगाती है उसकी बात ही कुछ और होती है जैसा कि हम बाहर कु कुछ ऐसी रेमेडी खुदी अलड़ी है जिसके द्वारा हम अपने जो तुच्छा के निखार है उसको बढ़ा सकते हैं जैसा कि जो भी चीज में आज यूज करने वाली हूं एक ऐस्पैक बनाने जारी हूं है वो हमारे किचन में सभी रोगों के किचन में अवेलेबल रह सबसे पहले हमें लेना होगा बेसन जैसर कि आप देख रहे हैं यह फिसावा बेसन है जो मैकसिमम लोगों के घर में आपको मिल जाएगा सभी के घर में आज कलिए रहता है आपको कुछ नहीं करना है आपको थोड़ा सा बेसन लेना है इतना आधा आफ टेबल स्पूर्ट थोड़ा सा आपने लिया इसके बाद में हम इसमें थोड़ा सा मिलाएंगे कच्चा दूद यह आप सब देख रहे हैं यह कच्चा दूद है हमें भी इसको सिर्व एक चमच लेना है जितना कि यह हमारा एक गाड़े पेस्ट को बना देख है इसके बाद हम इसमें थोड़ा जालेंगे आप देख रहे हैं जो मीम्बू होता है वह बहुत ही अच्छा ब्लीच का काम करता है हम इसको आपको बता रहे हैं कैसे यह करेगा इसको पूरा नहीं इस्तिमाल करना है थोड़ा सा ही आप इसको काटिए जैसे कि मैंने थोड़ा सा लिया मैंने थोड़ा सा रस चाहिए था मैंने इसमें यह निम्बू ऐसे करके यह निचोड़ दिया हमें बस एक दो बूंड इसकी रस की चाहिए होगी यह हमने एक दो बूंड इसमें वेस जो था वह मिला भी है चीक है उसके बाद में हम इसमें थोड़ा सा एलोविरा जो होता है एलोविरा हमारी स्कीन को बहुत अच्छा स्मूध बनाता है जैसे कि आजकल आप देख रहे होंगे कि हमारी जो तोचा है वह सूखी हो गई ऐस ल्काव से समय आ गया है कि हमें इसका खया लगना पड़ेगा तो हम महर की क्रीमें लगाते हैं बट हमें उसका उतना इच्छा नहीं मिलता है थोड़े सबसे अगर हम अपनी बॉड़ीको नरिश रखना है इसको स्मूथ रखना है तो है ये आपने देख अगा अलोवेरा ह अब इसमें हम थोड़ा सा आपने टमाटर है ये ब्लीच का ये भी काम करता है जितने टैनिंग जितने ब्लैक अपर रहता है वह आपके ये इसका बस हमें रस्ट चाहिए होगा हमाई शरीर से ये रिमूट कर देगा बस ये थोड़ा से काट रही हूं इस तरह से हटा लिया औ और इसके बाद दोस्तो ये हल्दी है यह भी हमारे आपको घर में मिलेगी इस तरह से आख एन्दर एमिटने को लिक्विड इसको मिला दिए ठीक है दोस्तों यह आप देख रहे हैं कि इस तरीके से यह एक पेस्ट की रूप में बन गया है हल्दी जो होती है वह हमारी तोचा में निखार लाने के लिए होती है यह बहुत ही अच्छा एक प्रड़क्ट है जो कि हमारी तोचा को इंस्टेंट गोरा बना दिता है अब दोस्तों इसको इस्तमाल किसे करना है, आपको कुशनी करना है, आपको थोड़ा से ऐस तरीके से लेना है, अपनी बॉड़ी पे इस तरह से ऐसे लगाना है, आप इसको अपनी बॉड़ी पे लगाईए और 10-15 मिनट तक इसको सूपने दीजिए, जैसे थोड़ा से ड्रा रहा है उसके हमारी बोडी बहुत खराब हो जाती है तो उसके लिहाद से देखते हुए मैंने यह वीडियो बनाए है और अगर आप इसे लगाते हैं हफते में तीन बार तो यह आपको बहुत अच्छा रिजल्ट देगा ठीके दोस्तों नमस्कार जैसे कि मैंने यह आपके ल आपको को मिलेगा आपको को मिलेगा रहा है तो आपको को मेलेगा रहा है कि दोस्तों बाए है